And welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं wipro एलटीडी के बारे में। और गाइस अगर देखा जाए तो स्टॉक में आज गिरावट आई है और मैंने कल ही बोला था कि गिरावट आ सकती है और बिल्कुल वैसा ही हुआ है, गिरावट आई है तो ख़रीदारी का मौका भी आपको मिला ही है। तो आपको क्या करना है वो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। और गाइस बिल्कुल एक रेयर स्टॉक है, बिल्कुल आपको ख़रीदना होगा। और एक टाइम ऐसा आएगा कि इस स्टॉक की जो कीमत है वो बढ़ चुकी होंगी और आप बिल्कुल पछतावा कर रहे होंगे कि काश हमने पहले ख़रीद लिया होता। तो बिल्कुल गाइस सही समय आ गया है wipro में बाइंग करने के लिए। 640 का करंट प्राइस अब चल रहा है और हो सकता है कि कल ये सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दे। और बिल्कुल टारगेट्स के साथ हम बताने वाले हैं कहाँ पर आपको बाय करना है, लेवल्स में बताऊँगा और किस आपको टारगेट क्या रखना चाहिए वो भी मैं बताऊँगा। और गाइस अगर आप एक बिगिनर हो तो बिल्कुल ऐसे स्टॉक को नहीं छोड़ना चाहिए। ऐसे स्टॉक काफ़ी दिनों बाद इनमें गिरावट आती है और तो बिल्कुल सही समय आ गया है गाइस बाइंग करने के लिए। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस बात कर रहे हैं हम wipro लिमिटेड के बारे में। एक अच्छा स्टॉक है, IT sector का स्टॉक है और बिल्कुल एक मल्टी बैगर स्टॉक बन सकता है गाइस आने वाले टाइम में। और देखा जाए तो करंट प्राइस देख लेते हैं, छः सौ चालीस रुपये पैंतालीस पैसे पर क्लोजिंग दी है wipro ने। और देखा जाए तो यहाँ पर छः रुपये पैंतीस पैसे तक स्टॉक गिरा है। और साथ ही अगर देखो तो परसेंटेज वाइज 0.98% के हिसाब से स्टॉक में गिरावट है। तो कहीं ना कहीं गिरावट यहाँ पर है, तो एक अपॉर्चुनिटी के हिसाब से हमें लेना है। और अब चलते हैं सीधा चार्ट पे। तो चार्ट को हम देखें तो एक पैटर्न बन रहा है, उस पैटर्न को हम सब लोग एक फॉलिंग वेज पैटर्न के नाम से जानते हैं गाइस। फॉलिंग वेज पैटर्न यहाँ पर हमें बनता हुआ नज़र आ रहा है। और कहीं ना कहीं अगर देखें तो स्टॉक में एक सपोर्ट लेवल्स और, और रेजिस्टेंस लेवल बन रहे हैं। और यहाँ पर एक गैप अप भी हुआ था, उस गैप को फिल करने के लिए स्टॉक नीचे भी आया था। तो डिस्कस कर लेते हैं कि क्या यहाँ पर हुआ है। तो यहाँ पर स्टॉक रेजिस्टेंस ले रहा है, इस लेवल पर ले रहा था, तो हमारा ये फर्स्ट टारगेट बन गया है 748 के आसपास का जो भी हो, ये हमारा फर्स्ट टारगेट है। और देखा जाए तो जो सपोर्ट लिया है स्टॉक ने इस लेवल्स पे लिया है, तो और यहाँ पर रेजिस्टेंस मिला और इस लेवल पे सपोर्ट लिया, तो एक सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर चल रहा है गाइस। और फाइनली इसने इस लेवल पे ब्रेकआउट दे दिया। तो फाइनली हमें इस लेवल के ऊपर हमें ब्रेकआउट मिल गया है और इसी का हम वेट कर रहे थे गाइस। और ब्रेकआउट मिलने के बाद स्टॉक में मैंने कल ही बोला था कि ब्रेकआउट मिला है, इसका मतलब ये नहीं है कि ये ऐसा बढ़ जाएगा। ब्रेकआउट मिलता है तो रिट्रेसमेंट करने के लिए स्टॉक आता है। तो क्लियरली गाइस ये रिट्रेस कर रहा है और बिल्कुल ये बढ़ेगा आने वाले टाइम में। और सात सौ अड़तीस रुपये तक तो ये ईजिली जाएगा ही जाएगा, ये मैं गारंटी के साथ कहता हूँ।
तो यही जो टारगेट्स थे, जो लेवल्स थे, इंपॉर्टेंट लेवल्स थे जो हमने आपके साथ शेयर किए हैं। सो अब बढ़ते हैं आगे और देखा जाए तो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर स्टॉक कितना बढ़ा है, तो पच्चीस रुपये पैंसठ पैसे तक स्टॉक में बढ़त देखने को हमें मिल रही है पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर। यहाँ पर अगर देखें तो परसेंटेज में 4.17% के हिसाब से स्टॉक में इम्प्रूवमेंट हमें देखने को मिल रहा है गाइस। और वही अगर देखा जाए तो सत्रह रुपये स्टॉक बढ़ा है, सत्रह रुपये नब्बे पैसे, और टू पॉइंट सॉरी गिरा है गाइस माइनस में सत्रह रुपये नब्बे पैसे तक स्टॉक गिरा था, minus two point seventy two percent के हिसाब से। तो बिल्कुल गिरावट भी नज़र इसमें आ रही है। और अगर देखा जाए छः महीने के टाइम फ्रेम पर तो स्टॉक में पॉजिटिविटी है, तो निन्यानवे रुपये तक स्टॉक बढ़ा है। और गाइस वही अगर देखा जाए यूरो हाफ के पैटर्न पे तो दो सौ बावन रुपये तक स्टॉक बढ़ा है पैंसठ पॉइंट ज़ीरो टू परसेंट के हिसाब से। अब देखते हैं स्टॉक कहाँ पर ओपन हुआ है। ओपन हुआ था स्टॉक छः सौ चवालीस रुपये पचहत्तर पैसे के प्राइस पे। स्टॉक ने हाई लगाया था छः सौ तिरपन रुपये पचानवे पैसे का और लो लगाया था छः सौ उनचालीस रुपये नब्बे पैसे का। मार्केट कैप देखें थ्री पॉइंट फिफ्टी लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। पी रेशियो है twenty nine point thirty eight percent के आसपास का, सॉरी ट्वेंटी नाइन का आसपास का पी रेशियो है। और डिविडेंड अगर देखा जाए ज़ीरो पॉइंट सिक्सटीन परसेंट का स्टॉक डिविडेंड भी देता है। और वही अगर देखा जाएगा इस क्या कुछ फिफ्टी टू वीक्स का हाई और क्या कुछ लो है, तो हाई की अगर बात करें सात सौ उनचालीस रुपये तक का हाई है और तीन सौ सैंतालीस रुपये तक का लो आपको देखने को मिल जा रहा है। और वही अगर देखें तो रेजिस्टेंस लेवल, सपोर्ट लेवल भी इंपॉर्टेंट है, सपोर्ट लेवल हम देख लेते हैं और रेजिस्टेंस लेवल भी देख लेते हैं। तो रेजिस्टेंस लेवल अगर देखा जाए तो फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर दिख जाएगा छः सौ तिरपन रुपये साठ पैसे का। और वही अगर देखा जाए सेकेंड रेजिस्टेंस लेवल छः सौ साठ रुपये चालीस पैसे का है। और जो थर्ड रेजिस्टेंस लेवल है वो है यहाँ पर छः सौ बहत्तर रुपये सत्तर पैसे का। और गाइस वही अगर बात करें सपोर्ट लेवल्स की तो फर्स्ट सपोर्ट लेवल छः सौ चौंतीस रुपये पचास पैसे का दिख जाएगा। और साथ ही अगर बात करें सेकंड सपोर्ट लेवल की तो छः सौ बाईस रुपये बीस पैसे के आसपास का दिखाई दे रहा है गाइस। और वही अगर बात करें थर्ड सपोर्ट लेवल की तो छः सौ पंद्रह रुपये चालीस पैसे का दिख जाएगा। अब बात करते हैं प्राइस परफॉर्मेंस की, तो क्या कुछ प्राइस परफॉर्मेंस हमें स्टॉक में देखने को मिल रहा है। तो प्राइस परफॉर्मेंस में हमें पता चल जाता है कि स्टॉक में इंक्रीमेंट क्या कुछ हो रही है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए फर्स्ट वीक का प्राइस परफॉर्मेंस तो क्या कुछ हमें नज़र आ रहा है, तो 3.11% के आसपास का यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और वन मंथ का अगर देखें तो यहाँ पर माइनस में है, माइनस वन पॉइंट एटी परसेंट। और वही अगर देखा जाए थ्री मंथ्स का तो यहाँ पर अगर देखा तो भी माइनस में आपको देखने को मिल रहा है, माइनस टू पॉइंट टू पॉइंट नाइनटीन परसेंट और ईयर ऑन हाफ़ का अगर देखा जाए पॉजिटिव है sixty five point eighty nine percent और वन ईयर का अगर देखा जाए तो यहाँ पर seventy seven point eighty four percent plus में है। थ्री इयर्स का one sixty point twenty seven percent यहाँ पर प्लस में दिख जाएगा। अब बात करते हैं गाइस क्या कुछ यहाँ पर ट्रेड वैल्यू देखने को हमें मिल रही है। ट्रेड वैल्यू भी इंपॉर्टेंट होती है तो उन्हें भी देखना ज़रूरी होता है। तो आज तगड़ा यहाँ पर ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिला है, लगभग सेवेंटी वन लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू आज देखने को हमें मिल रहा है। येस्टरडे की अगर बात करें फिफ्टी सेवन लाख के समथिंग का है ट्रेड वैल्यू और ट्वेंटी सिक्स लाख के समथिंग की है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। वन वीक का एवरेज है सेवेंटी लाख के समथिंग की है ट्रेड वैल्यू और थर्टी थ्री लाख के समथिंग का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी देखने को मिल जाएगा। वन मंथ का एवरेज फिफ्टी थ्री लाख के समथिंग का है ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी है यहाँ पर ट्वेंटी फाइव लाख के समथिंग की। तो ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी हमने दोनों ही डिस्कस किए हैं और काफ़ी तगड़े हमें देखने को मिल रहे हैं ट्रेड वैल्यू कॉम्बिनेंट डिलीवरी। अब बढ़ते हैं कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के। तो कम्युनिटी सेंटीमेंट्स अगर देखा जाए तो यहाँ पर पॉजिटिव है क्योंकि 73 परसेंट लोग जो है वो कह रहे हैं यहाँ पर बाय के लिए और जो नाइन परसेंट लोग हैं तो जो नाइन परसेंट लोग हैं गाइस वो कह रहे हैं यहाँ पर सेल के लिए और जो बचते हैं अठारह परसेंट तो एक खूब ये ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आ रहा है कि अठारह परसेंट लोग जो है होल्ड के लिए कह रहे हैं। तो आमतौर पे अठारह परसेंट लोग, इतने लोग होल्ड के लिए नहीं कहते हैं। तो आप बिल्कुल गाइस वेट कर सकते हो क्योंकि रिट्रेसमेंट चल रहा है तो होल्ड रखना ही चाहिए और जिन्होंने बाय नहीं किया तो ये लेवल सही है बाय करने के लिए। तो अब बढ़ते हैं आगे, देखते हैं रेवेन्यूज़ क्या कुछ है स्टॉक का। तो रेवेन्यू अगर देखा जाए तो पचपन हज़ार चार सौ अड़तालीस करोड़ के आसपास का रेवेन्यू है 2017 का और 2018 की अगर बात करें चौपन हज़ार चार सौ सत्तासी करोड़ है और 2019 का है उनसाठ हज़ार अठारह करोड़, 2020 का है इकसठ हज़ार एक सौ सैंतीस करोड़, 2021 का है इकसठ हज़ार नौ सौ चौंतीस करोड़। वही गाइस अगर देखा जाए नेट प्रॉफिट तो net profit year on year बढ़ा है, खासकर 2021 में काफ़ी रिकॉर्ड्स टूटे हैं, दस हज़ार आठ सौ पचपन करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट जनरेट कर लिया। अब बात करते हैं होल्डिंग की, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर देखा जाए प्रमोटर्स की होल्डिंग है seventy three point zero two percent के आसपास की और जो यहाँ पर अदर्स की बात की जाए zero point thirty two percent है। पब्लिक होल्डिंग 14.91 परसेंट और जो है डीआई की होल्डिंग 2.06 परसेंट और एफआई की होल्डिंग है 9.69 परसेंट। सो गाइस वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.